सो हेलो फ्रेंड्स, एक और नए लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको Heikin Ashi candle के बारे में बताने वाला हूं। इससे पहले मार्केट में आप जो कैंडल देखते हैं उससे यह कैंडल बिल्कुल अलग है। उसमें आपको समझ में नहीं आता है कि कहां पर बाई करना है, कहां पर सेल करना है। फ्यूचर एंड ऑप्शन से यदि आप ऑप्शन बाय रहे हैं तो कहां पर आपको कॉल लेना है, कहां पर आपको पुट लेना है, वह समझ में नहीं आता है। आप बढ़ती मार्केट में कॉल लेते हैं, वहाँ से मार्केट नीचे आ जाता है तो आपका लॉस हो जाता है। जब मार्केट फॉल कर रहा होता है तो आप पुट लेते हैं, तो जैसे ही आप पुट लेते हैं वहाँ से मार्केट ऊपर चला जाता है तो वहाँ पर भी आपको लॉस हो जाता है। ऐसे में आप काफ़ी परेशान रहते हैं कि कहाँ पर कॉल लेना है, कहाँ पर पुट लेना है। ओवरऑल बात करें तो आपको एंट्री ही नहीं पता चलता है कैंडल को देखकर कि किस कैंडल पे आपको एंट्री लेना है और किस कैंडल पे एग्जिट लेना है। तो ये जो कैंडल है Heikin Ashi, इससे आपको काफ़ी क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पर आपको एंट्री लेना है, कहाँ पर एग्जिट लेना है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंपल नहीं, मैं अपने Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करता हूँ, उसके बाद से समझाता हूँ। तो सिंपल नहीं, आप जिसमें ट्रेडिंग करते हैं, बैंक निफ्टी में करते हैं या फिर निफ्टी फिफ्टी में करते हैं, फिर निफ्टी में करते हैं, सेंसेक्स में करते हैं, जिसमें भी करते हैं, तो सिंपल नहीं आपको उसका चार्ट ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं चार्ट ओपन कर रहा हूँ। चार्ट ओपन होने के बाद से आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पे वे जो इंडेक्स होगा उसका नाम दिया होगा, यहाँ पे टाइम फ्रेम होगा और इसके जस्ट बगल में ही आपको कैंडल यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर तो आपको यहीं पे ध्यान देना है। तो सिंपल नहीं आपको यहाँ पर क्लिक करना है, इस कैंडल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इसमें बहुत सारे ऑप्शंस है। तो इसमें आपको Heikin Ashi जो कि यहाँ पर है, सिंपल नहीं आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब आप देख सकते हैं कि कैंडल कुछ अलग तरीके से अब देखने के लिए मिल जाता है। इससे पहले जो सभी लोग कैंडल देखते हैं वह इस तरह से कैंडल होता है। जैसे कि मैं आपको और पास में करके इसको जूम करके समझा देता हूँ कि कैसे आप लोग ट्रैप हो जाते हैं। जैसे कि आपको लगता है कि इस कैंडल पे यहाँ पे आपको इस कैंडल पे लगता है कि यहाँ पे सेल करना है, तो आप यहाँ पे जो है सेल करते हैं, यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन से आप, आप पुट बाई करते हैं यहाँ पे। तो देख सकते हैं कि यहाँ से मार्केट जो है ऊपर की ओर चला गया है, आपका लॉस हो जाता है। ऐसे काफ़ी जगह है, चलिए उसको भी दिखा देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है, यहाँ से देख रहे हैं मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है। जैसे ही इसमें कॉल लेते हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ से मार्केट कितने नीचे की ओर आ गया है। तो ऐसे में आप डिसाइड ही नहीं कर पाते हैं कि कहाँ पर आपको कॉल लेना है, कहाँ पर पुट लेना है। लेकिन जैसे ही यहाँ पे ये जो कैंडल है Heikin Ashi, इसमें चेंज कर देते हैं तो अब आपको कैंडल का देखने का नज़रिया बिल्कुल चेंज हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि अब जो भी कैंडल बनेंगे सब एक जैसे हैं। जैसे कि अगर कंटिन्यू मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है तो कंटिन्यू कैंडल जो है ग्रीन बनेगा और मार्केट नीचे की ओर आ रहा है तो कंटिन्यू कैंडल जो है रेड बनेगा। तो ऐसे में आपको इसमें से किस तरह से आपको ये जो कैंडल है इस पर आपको ट्रेडिंग करना है उसे समझाता हूँ, क्या स्ट्रेटजी होने वाली है उसे बताता हूँ। तो सिंपल ने इसको क्लियर करते हैं, उसके बाद से यहाँ पे आते हैं। तो सबसे पहले आपको टाइम फ्रेम जो रखना है फाइव मिनट का रख लेना है। उसके बाद से मार्केट जब ओपन होता है तो वहाँ से मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आज डेट है तीस अगस्त, आज के चार्ट पे आते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है आज का चार्ट है। तो इसमें आपको ट्रेडिंग कैसे करना है, एंट्री कैसे लेना है उसको समझाता हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सुबह का जो है आपको थर्टी मिनट आपको सिर्फ कैंडल का वॉच ही करना है, आधे घंटे आपको वॉच ही करना है। टाइम फ्रेम जो आपका होने वाला है वह फाइव मिनट का होने वाला है। आपको तीस मिनट सिर्फ कैंडल को ही देखना है। तो आप जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ तक का जो कैंडल है वह आपको 30 मिनट का हो जाएगा। ये जो कैंडल है यहाँ पे शुरुआती का चार कैंडल आपको पूरे बनने देना है। उसके बाद से आपको प्लान करना है कि आपको कॉल में जाना है या पुट में जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि जो कैंडल बने हैं वह लगातार जो है ग्रीन बना है। तो यहाँ से किसी का भी व्यू क्या हो सकता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, तो उसी को देखकर वह कॉल बाई कर लेंगे। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको यह देखना है कि बैंक निफ्टी जो है कहाँ से चलकर आ रहा है। जैसे कि एक घोड़ा है जो काफ़ी दूर से चल के आ रहा है और एक स्थान पे पहुंच चुका है। अगर आप इस घोड़े पे दाव लगाएंगे तो ये और अधिक दूर जो है नहीं जा सकता है, दूर नहीं जाएगा, क्योंकि घोड़ा जो है पहले ही थक चुका है। वैसे ही बैंक निफ्टी इंडेक्स है, तो आपको देखना है कि बैंक निफ्टी इंडेक्स जो है कहाँ से कहाँ तक चल के आ रहा है। तो इसे देखने के लिए सिंपल नहीं, आपको इस ट्रेडिंग टूल से प्राइस रेंज को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको जो थर्टी मिनट का कैंडल है वहाँ तक देखना है। तो लमसम में देख सकते हैं कि मार्केट दो सौ अस्सी पॉइंट ऊपर जा चुका है। तो बैंक निफ्टी जो है 200 से एक दिन में इससे अधिक पॉइंट ऊपर नहीं जाता है, किसी किसी दिन जाता है तो वह दिन काफ़ी रेयर होता है। तो देख सकते हैं कि घोड़ा जो है थक चुका है, अब आपको सिर्फ वेट ही करना है। हो सकता है कि यहाँ से जब आप एंट्री लेते हैं तो मार्केट जो है और ऊपर जाए, लेकिन आपको आ, दो दिन के चक्कर में नहीं पड़ना है। दो दिन यदि जो है आपको प्रॉफिट हो जाता है, अगर आठ दिन आपको लॉस हो जाता है तो आप ओवरऑल लॉस में ही होंगे। तो हो सकता है कि आप दो दिन लॉस बुक कर ले, लेकिन आपको आठ जो आठ जो दिन है उस दिन आपको प्रॉफिट ही बुक करना है। तो आपको दो दिन मार्केट को पैसे देने के लिए तैयार रहेंगे तभी आप मार्केट से पैसे बना पाएंगे। तो सिंपल नहीं, देखिए यहाँ पे अब क्या करना है, जब तक आ, दो कैंडल रेड नहीं बनता है यहाँ से अब आपको कॉल साइड में नहीं जाना है, यहाँ से आपको पुट साइड में जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दो कैंडल बन चुका है। दो कैंडल जैसे ही बनता है तो दो, दूसरा कैंडल है उसका यहाँ पे लो को मार्क कर देना है और इस लो के मार्क होने पर आपको यहाँ पे एंट्री बना लेना है। एंट्री बनाने के बाद से आपको यहाँ पर जो है कुछ पॉइंट, जैसे कि आपको यहाँ पे फिफ्टी पॉइंट जो है आपको चार्ट इंडेक्स पे इसमें ले लेना है। आप देख लें, और जो आपका एसएल होना चाहिए, जो आपका प्रीवियस कैंडल है उसके अप पे आपको एसएल रख देना है, जो उसका हाई प्राइस है उस पर आपको एसएल रख देना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि मार्केट ने कितना अच्छा खासा फॉल दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट ने कितना कितना अच्छा प्रॉफिट दिया है। ऐसे में यदि आप यहाँ पे छोटे मोटे जो ग्रीन कैंडल बनते हैं तो आपको इसमें निकल सकते हैं। तो जैसे ही दो कैंडल ग्रीन बन जाता है उसके बाद से देखिए बहुत लोग जो हैं यहाँ पर एंट्री लेंगे, यह जो कैंडल है यहाँ पर लेंगे, तो यहाँ पे ये जो दो कैंडल है यहाँ पर लेंगे, तो कोई बात नहीं, यहाँ पर भी आप एंट्री ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप एंट्री लेंगे इस कैंडल में तो आपका लॉस जो होगा, ये जो कैंडल है प्रीवियस कैंडल का, आप सेकेंड कैंडल का भी लो रख सकते हैं, लेकिन जो प्रीवियस कैंडल है उसका भी लो रख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है एसएल हिट हो चुका है। तो अगर जो है आप सुबह में एक बार प्रॉफिट बना चुके हैं तो आपको अपने टर्मिनल को क्लोज़ कर देना है। अगर क्लोज़ करेंगे तो ही आप सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाएंगे, और नहीं क्लोज करेंगे तो आप मार्केट से जो सुबह पैसा बनाए हैं वह आपका मार्केट क्लोज होते होते लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस बात को आप ध्यान में रखें। तो यह है इस कैंडल का स्ट्रेटेजी। तो I hope कि आपको यह वीडियो काफ़ी अधिक पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।